बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Baat Se Baat programme में आपका मेज़बान सलीम सातियानी। Pakistan और Pakistan से बाहर देखने वाले वो तमाम नाज़रीन जो इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, उन्हें खुश आमदीद कहता है। पानी, बिजली, gas, state crime, law and order, Karachi क्या तरक्की की तरफ गामज़न है। बिलावल भुट्टो साहब, आपने देखा होगा पिछले दिनों के बहुत अच्छे तरीके से तंबीह करने लगे अपने ही कैबिनेट मेंबर को, अपने ही MNS को, अपने ही वज़ीरों को, और कहने लगे कि मैं आपसे इतना ज़्यादा खुश नहीं हूँ। कुछ लोग तो बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं और कुछ लोग जो है मैं उनके काम से मुतमईन नहीं हूँ। 6 महीने का अल्टीमेटम दिया है कि आप जो है इन कामों को अच्छी तरीके से करें, नहीं तो फिर इसकी काउंटर चेकिंग होगी। तो क्या वाकई ही इस तरह की चीज़ें होने लगी है और इसका रिज़ल्ट क्या आएगा, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ तशरीफ़ फरमाएँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, माशाअल्लाह हमारे कई प्रोग्राम की ज़ीनत बने और बड़ा अच्छे अंदाज़ के अंदर अपनी पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं राना गुलजार ताज साहब। इन्हें आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर?
वालेकुम अस्सलाम।
ठीक हैं। मेरे दूसरे मेहमान तज्ज़िया निगार है और सच कहने की कोशिश करते हैं हमेशा, और जो भी हकीकत है उस हकीकत को सही मायनों में एक्सपोज करने की कोशिश करते हैं। ज़फ़र साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा, इन्हें भी आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
राणा साहब, पिछले दिनों हम देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब जो है आए और प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से और अपनी तमाम पार्टी के मेंबरों को, कैबिनेट के मेंबरों को उनको बुला के कहा कि अब जो मैं देख रहा हूँ वो मैं आपके काम से मुतमईन नहीं हो रहा। सिंध के हवाले से भी बात की गई और पूरे इसके हवाले से बात की गई कि तबादलों की सिस्टम को रोका जाए। तो क्या ये बातें जो है, ये तंबीह जो है, क्या इसका कोई असर होगा या सिर्फ वही अवाम को सिर्फ सेटिस्फेक्शन दी गई या अवाम को सिर्फ तसल्ली दी गई है, इसका क्या नतीजा निकलेगा?
शुक्रिया सलीम भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका, आपके चैनल का, आपने मदऊ किया, बुलाया, आपके वेनस टीवी का। देखिए, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने बड़ी खुशाइन बात है कि उन्होंने पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाया और उनको तंबीह की, क्योंकि चेयरमैन साहब इलेक्शन के बाद से ही तंजीम और आवाम से राब्ता शुरू कर दिया था और उनकी आरा जो है वो इकट्ठा कर रहे थे और वो देख भी रहे थे, सुन भी रहे थे, आए बगाए लोगों आवाम के मुतालबात भी सुन रहे थे और उन्होंने बड़ा गौर किया, देखा भी है और उसके बाद उन्होंने पार्लिमानी बोर्ड का इजलास बुलाया और उसमें सीएम साहब को भी तंबीह, मधु का तंबीह किया और उनकी कैबिनेट को भी कि जो आपकी कैबिनेट है ये काम सही नहीं कर रही, आवाम के मसाइल पर तवज्जो नहीं दे रही, ये महज़ ट्रांसफ़र पोस्टिंग पर तवज्जो दे रही है।
मधु क्या
और ये अमल दुरुस्त नहीं है, इनको रोका जाए इस चीज़ से। तो सीएम साहब को भी कहा कि जी इनको रोका जाए और जितने MPAs, MNAs सबको कहा कि अपने अपने हलकों में जाएं, आवाम से राब्ता करें, खुली कचहरियाँ लगाएं, आवाम के मसाइल सुनें। आवाम परेशान है क्योंकि पार्टी की तंजीम की जब भी मीटिंग होती थी, जब भी चेयरमैन साहब उनको बुलाते थे तो वो यही शिकायत करते थे कि MP MNA जो हैं वो अवामी मसाइल पर तवज्जो नहीं दे रहे और इससे पार्टी का ग्राफ गिर रहा है।
ये अवाम से मिलना वाला जो है, ये मुझे थोड़ा सा कुछ इस तरह तो नहीं है कि दोबारा इलेक्शन वगैरह की तरफ तो कोई ऐसी मूवमेंट तो नहीं है?
नहीं देखें, नहीं नहीं नहीं, इलेक्शन देखें वो तो एक बात की बात है। बात यह है कि हम सियासी लोग हैं और हम अवाम की पादाश हैं, तो अवाम से बाहर हम नहीं जा सकते। और ये बड़ी खुशाइन बात है कि चेयरमैन साहब हर वर्कर से मिल रहे हैं और पार्टी अहदेदारों से भी मिल रहे हैं और आवाम की आरा जो है वो आए बगाए लेनी चाहिए, क्योंकि इसलिए कि आवाम क्या सोच रही है हमारे बारे में। आवाम ने हमें वोट दिया है, हम पे एतमाद किया है और उनकी तवक्कुआत पे पूरा उतरना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन, वर्कर, MP, MNA सबकी ज़िम्मेदारी है और उनके मसाइल को सुनना और उनको हल करना इनकी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि आवाम ने हम पे बड़ा भारी एतमाद किया है चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पर, और जवाब भी उन्होंने ही देना है आवाम को, और वो अपनी ज़िम्मेदारी को समझते हैं, इसीलिए उन्होंने बड़े बरहम हुए और नाराज़ भी हुए सीएम साहब पर भी और तमाम कैबिनेट पर। तो कैबिनेट के लोगों को समझना चाहिए क्योंकि उनको भी आवाम में वोट दिया है और वो चेयरमैन साहब ने ही उनको भेजा था, तो पार्टी की नेकनामी उसी सूरत में होगी जब आवाम के मसाइल हल होंगे। शहर में
ज़फ़र साहब आप क्या कहते हैं इस हवाले से? फिर राणा साहब की तरफ दोबारा आते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस वक्त सूबा सिंध जो है, जो सबसे ज़्यादा हसास सूबा है और सबसे तवील एक अरसे से पीपल्स पार्टी की यहाँ पर हुक्मरानी है, बिला शिरकत गैर है। और सिंध वो सूबा है कि जहाँ वसाइल बेपनाह हैं, लेकिन उस वसाइल के बेपनाह होने के बावजूद मसाइल भी उससे ज़्यादा बेपनाह हैं और इस तरफ कोई तवज्जो जो है वो नहीं दी जा रही होती। नतीजा ये है कि इस वक्त सिंध के अंदर लाड़काना से लेके और कराची तक जो है वो एक मसाइलिस्तान बना हुआ है। आपने अपने इंट्रो के अंदर जिन मसाइल की निशानदेही की, लॉ एंड ऑर्डर की, जो है करप्शन की, क्राइम की, जो है महंगाई की, आप देखिए, मैं मिसाल के तौर पे आपको बताऊं कि यहाँ गवर्नेंस का मसला है और बिलावल भुट्टो साहब ने सही तवज्जो दिलाई है अपने सीएम और कैबिनेट को, सूबाई कैबिनेट को, इसलिए कि देखिए यहाँ पर जो है गवर्नेंस, गुड गवर्नेंस की बात तो मैं नहीं करूँगा, मैं तो सिर्फ गवर्नेंस की बात करूँगा।
मिसाल के तौर पे आटा सस्ता हुआ, पेट्रोल सस्ता हुआ। पंजाब के अंदर मरियम नवाज पहली मर्तबा प्राइम मिनिस्टर बनी है और उनसे आप लाख सियासी इख्तलाफ करें, लेकिन उन्होंने वहाँ पर रोटी की कीमत को कम करवाया, बेकरी आइटम की कीमत को कम करवाया। लेकिन यहाँ सिंध सूबे का मसला ये है कि यहाँ ट्रांसफ़र पोस्टिंग तो सब अपनी मर्जी के चाहते हैं, सब ये चाहते हैं कि मेरा अफसर लगे और मेरा जो है कमिश्नर लगे और मेरा मुख्तार कार लगे और मेरा सेक्रेटरी लगे। लेकिन साथ होता क्या है कि वो लोग जो है वहाँ पर पोस्टिंग के बाद जो है वो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उनको मसाइल से कोई दिलचस्पी ही नहीं है, कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। नतीजा ये हो रहा होता है कि आप देखें कि यहाँ पर ये सारी चीज़ें कम होने के बावजूद जो है वो मनमानी चल रही है।
अच्छा, आप क्या समझते हैं?
यानी बेकरी वाले जो है अपने आइटम जो है वो सस्ते करने के लिए तैयार नहीं है, नान भाई अपनी जो है ना रोटी की कीमत जो है उस तरह से कम करने के लिए तैयार नहीं है जिस तरह से होनी चाहिए। अच्छा, जब ये एक मौका है ना, तो देखिए बिलावल भुट्टो जो है वो आप पार्टी के कायद है, उन्होंने भी इस बात को महसूस किया होगा जैसे अवाम नोट कर रही है कि अगर ये गवर्नेंस ठीक होती और ये पूरी मशीनरी जो है वो सही काम कर रही होती तो फिर ये तो ना होता ना कि यहाँ पर जो है वो कीमतें ही कंट्रोल नहीं हो रही, यहाँ पर जो है वो इंक्रोचमेंट ही कंट्रोल नहीं हो रही, यहाँ पर जो है मसाइल के हल के हवाले से जो है वो उस तरह से जो है वो एक्टिविटी कोई नजर नहीं आती।
ठीक है ज़फ़र भाई, आपसे गुफ्तगू करते हैं। मुझे ज्वाइन किया है Karachi electronic and motorcycle dealer alliance के चेयरमैन, कराची सिंध ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन और मरकज़ी तंजीम ताजरान पाकिस्तान के सीनियर वाइस चेयरमैन शेख हबीब साहब। इन्हें आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं हज़रत? ठीक है, आपसे सवाल करते हैं। इससे पहले कि मैं आपसे सवाल करूं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर MQM के साबिक MNA Kishwar Zohra साहिबा। अस्सलाम वालेकुम,
जी, वालेकुम अस्सलाम।
कैसी हैं आप? ठीक हैं?
अल्लाह का बहुत करम।
अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि MQM के हवाले से अगर मैं आपसे गुफ्तगू करूँ कि बिलावल भुट्टो साहब ने अभी पिछले दिनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने अपनी ही इस तमाम कैबिनेट के मेंबर्स को, MNS को, MPS को, वज़ीर आला को, सबको कहा कि जो इस वक्त सिचुएशन है मैं आपसे मुतमईन हूँ। क्या आप भी इसी तरह की कोई ऐसी हिकमत अमली अपनाएंगे या सबको बुला के ये कहेंगे कि मैं भी आपके काम से मुतमईन हूँ, क्योंकि कराची जो है हमारा बड़ा इस वक्त इंतज़ार में है कि कुछ बेहतरी की सूरत लेकर आए?
अच्छा, आपका पूरा सवाल साफ सुनाई नहीं दिया मुझे, लेकिन ये कोई और साहब बोल रहे हैं ना, उसकी वजह से आवाज हो रही है आपकी डिस्टर्ब।
मैं ये कह रहा हूँ, हमें दोबारा से आपको सवाल नहीं, अब आवाज़ आ रही है आपकी? सलीम साथियानी बात कर रहा हूँ, सलीम साथियानी बात कर रहा हूँ।
जी, अब आई। जो कोई साहब।
एंकर मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी मौजूद है, तज्ज़िया निगार भी है, हमारे शेख हबीब साहब भी जो कि हमारे आल सिटी ताजिर इत्तेहाद के मेंबर हैं।
जी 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 जी।
तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि पिछले दिनों बिलावल भुट्टो साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने तमाम कैबिनेट के मेंबर से, वज़ीर आला, आवाज़ आ रही है मेरी आपको?
हेलो। हेलो।
आवाज़ आ रही है?
हेलो।
जी जी, आवाज़ आ रही है मुझे आपकी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
हाँ, बिलावल साहब तक तो बात सुनाई दी कि पिछले दिनों, आगे नहीं सुनाई दिया।
वॉल्यूम को आपने अपने टीवी के वॉल्यूम को ज़रा तेज़ तो नहीं किया हुआ?
हेलो। हेलो।
अच्छा, आपसे दोबारा कॉल बैक करते हैं, फिर इसके बाद आपसे गुफ्तगू करते हैं, ठीक है? जब तक मैं आवाज़ आ रही है दोबारा टेलीफोन लाइन पे आपको दोबारा लेते हैं।
हेलो।
अच्छा, आप तो बता लीजिए, हमारी जैसी वो टेलीफोन लाइन पे आ जाएंगे तो फिर हम उसी तरफ जाएंगे। मैं अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उन्हीं से ये गुफ्तगू कर रहा था कि कराची जो है एक बकौल अगर उसकी तरफ जाएं तो 1-1.5 करोड़ की 2 करोड़ की आबादी दिखाते हैं, लेकिन 3-3.5 करोड़ की आबादी बकौल सब के सब ये कहते हैं। तो इस आबादी वाले शहर के अंदर मैं आपके इनकम टैक्स के हवाले से बात करूंगा, सब चीज़ें बात करूंगा। इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, ताजिर जो है इस वक्त किस हवाले से परेशान है, के इलेक्ट्रिक के हवाले से, जैसे मैंने अपने इंट्रो में भी कहा कि पानी, गैस, बिजली, state crime, law and order <clears throat> सबकी सिचुएशन है। बिलावल साहब ने तो एक सेटिस्फेक्शन का कहा कि भाई तंबीह भी की सबको, तो आप क्या समझते हैं इस तंबीह से कोई बेहतरी की सूरत आएगी या सिर्फ बातें तक ही महदूद रहेगा सारा मामला?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपने एक ही सवाल में कई सारे सवाल कर दिए। मैं FBR की बात करूं या फिर सिंध Government की, तो मेरा ख्याल है पहले अभी जब ये मौजू चल रहा है तो ज़ाहिर है वो चेयरमैन बिलावल साहब के हवाले से।
नहीं, FBR की बात तो आप बाद में कीजिएगा, पहले ये कराची का मैटर चल रहा है, के इलेक्ट्रिक।
देखिए, कराची के अंदर आपने कहा, मैं ये समझता हूँ 3.5 से 4 करोड़ की आबादी का शहर है और ये मिनी पाकिस्तान है। इसमें चारों सूबे से लोग आके अपने बच्चों का रोज़गार कमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा हम इसको समझते हैं कि सिंध का दारुल खिलाफा भी है, लेकिन बदकिस्मती यही है कि 70 से 72% रेवेन्यू वफाक को अदा करता है और 90 और 95% रेवेन्यू सिंध Government को भी अदा करता है। लेकिन हमारी बदकिस्मत ये है कि हर सियासी जमात इसे ऑन तो करती है, इसे ऑन करती है, दावेदार बनती है, लेकिन सर इसके मसाइल को हल करने के लिए कोई शख्स तैयार नहीं है। के इलेक्ट्रिक का जो जालिमाना निज़ाम आपने इस वक्त देखा हुआ है, पिछले कई दहाइयों से हम आपके प्रोग्राम के अंदर भी बैठ के ये बात कहते रहे और हम ये कहते रहे कि के इलेक्ट्रिक को लगामे डाली जाए, और अगर के इलेक्ट्रिक को लगामे नहीं डाल सकते तो खुदारा फिर इसको दफन कर दें, इसको ख़त्म कर दें। हमारे 7 डिस्ट्रिक्ट हैं, 7 प्राइवेट है, जो अपनी जो है कंपनी 7 कंपनीज लाके बिठा दे, उनको कंपटीशन में लगाए, कौम को तो कोई फायदा दे ना। आप पिछले 70 साल से लोगों को दे क्या रहे हैं? आप कहते हैं देते, अरे भाई आप कहते हैं हर चीज में, यानी कि पाकिस्तान के अंदर वो ये वही शहर है कराची जो कि हर चीज में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है और इसी शहर को नजरअंदाज किया जाता है।
जी
अभी चेयरमैन साहब ने जो बात की है बिलावल साहब ने, बड़ी खुशआइंद बात है, अल्लाह करे उनकी कैबिनेट में उनको कुछ नजर आया होगा तो उन्होंने कहा कि भाई आप कराची से लेकर सिंध तक इसको देखें, तो बिल्कुल देखना चाहिए। अगर एक पाकिस्तान की एक बड़ी जमात है इस वक्त, तो सदर पाकिस्तान मैं समझता हूँ कि आसिफ अली जरदारी साहब है, तो बिलखुसूस इन्हें तो कराची को जो है दोबारा से ऐसा खड़ा कर देना चाहिए कि लोग कहें कि पूरी दुनिया के अंदर कि दोबारा कराची का एक नाम नजर आ रहा है। तो कराची में इनको एक स्ट्रक्चर उनको सही करना होगा, इनको अपनी पॉलिसी में हिकमत अमली चेंज करनी होगी, इनको अपने काम से अपने आप को मनवाना होगा। देखिए हर सियासी जमात इसको ऑन करती है, लेकिन अब वो दौर आ गया है कि जो काम कर रहा हुआ नजर आएगा ना, जो काम करता हुआ नजर आएगा ग्राउंड पे सर, उसी को लोग मानते हैं।
तो आप क्या समझते हैं कि इस वक्त जो जिस तरीके से बात की गई उसकी क्या कहते हैं काउंटर चेकिंग होगी, जैसे इन्होंने कहा कि 6 महीने में?
देखिए उम्मीद तो है अल्लाह की इज़्ज़त से होना चाहिए, लेकिन अगर नहीं होगी तो फिर मैं ये समझता हूँ कि हर आदमी, मेरे जैसा Business कम्युनिटी का जो चेयरमैन है वो मैं कराची सिंध ताजदार को रिप्रेजेंट करता हूँ, मरकज़ी तंजीम ताजदार पाकिस्तान से ही मेरा ताल्लुक है। तो मकसद ये कि जब हम ये तमाम चीज़ों पर नजरें रखते हैं तो अवाम का जो हाल है वो बहुत बुरा है।
ठीक है,
आप अंदाज़ा करें कि हम हर चीज़ के अंदर तनख्वाहें तो आप हमें देने 30 से 35 हज़ार रुपये, ये आम आदमी मजदूर को है, और जो हमारे पे जो बम डाला हुआ है वो या तो बिजली का बिल भर दे या गैस का बिल भर दे या फिर अपने बच्चों के लिए रोजगार कमा ले। अच्छा फिर बदकिस्मती ये कि सिंध Government से मेरी एक मोतबाना गुजारिश होगी कि खुदारा खुदारा ये तमाम फैक्ट्रीज के साहिबान को, ऑनर्स को, सीईओ को मैसेज कराए, ये ठेकेदारी निज़ाम को ख़त्म किया जाए, इनको बाकायदा पक्का किया जाए ताकि इन गरीबों को अलाउंस भी मिल सके और उनके तमाम अलाउंस भी मिल सके। तो ये तमाम चीज़ें मरात एक जवान आदमी से ले तो लेते हैं, जब वो बुढ़ापे की तरफ जाता है तो उसका कोई सहारा नहीं होता।
ठीक है, ठीक है, इस पर गुफ्तगू करते हैं। टेलीफोन लाइन के ऊपर है मेरे साथ किशोर साहिबा जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, मेरा ख्याल टेलीफोन लाइन के ऊपर नहीं। मेहरान साहब, आपकी तरफ आता हूँ कि जिस तरीके से हमारे दोस्त भी जज्बात के हवाले से इतनी बड़ी डिबेट कर रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त जो सिंध की मौजूदा सूरत हाल है, मतलब मसाइल के हवाले से ठीक है ये वाली बात भी हुई, सब चीज़ें हुई, मसाइल के हवाले से अवाम ये नहीं देखती कि हमें क्या करना है। अभी जैसे उन्होंने भी कहा कि फ़लाँ कौन क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा, कैसी सियासत होगी, इस सियासत से गर्ज नहीं है, अवाम के मसाइल। तो आपको अवाम के मसाइल हल होते हुए नज़र आ रहे हैं?
देखें जी, अवाम के मसाइल हल करना हुकूमत सिंध की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि अवाम ने हमें वोट दिया है, हम पे एतमाद किया है। और मज़दूर, बिल्कुल मेरे भाई ने सही कहा कि मज़दूरों के लिए जो फैक्ट्री है, फैक्ट्री में ठेकेदारी निज़ाम को दफन होना चाहिए और जो मज़दूर अपनी पूरी ज़िंदगी देते हैं उनको पक्का होना चाहिए, उनके लिए उनके मेडिकल की फैसिलिटी उनको होनी चाहिए। सबसे बड़ी महंगी है तालीम की फैसिलिटी उनको होनी चाहिए। ये हुकूमत सिंध की ज़िम्मेदारी है कि इसको, इस सिस्टम को ख़त्म करें और तमाम जो ऑनर्स हैं, कंपनी के मालकान हैं, उनको पाबंद करें और चेक एंड बैलेंस करें। ये लेबर मिनिस्टर की ज़िम्मेदारी होनी चाहिए कि वो इन सबको पाबंद करें।
दूसरी बात, प्राइवेट जो इदारे जो हैं इनको मुस्तहकम होना चाहिए, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के तहत इनको चलाया जाए, इदारों को मजबूत किया जाए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कोशिश भी की है और बहुत सारे काम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत किए भी हैं। मलीर हाईवे
मतलब अभी कितना और टाइम चाहिए?
नहीं, देखिए काम हो रहा है, टाइम नहीं चाहिए, काम हो रहा है।
18 साल तो हो गए।
मलीर हाईवे भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बन रहा है। तारिक रोड के जो पुल हैं, अंडरपास हैं, ये भी प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के तहत बने हैं। मज़ीद काम जो है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत किए जा रहे हैं। टाइम तो देखिए, टाइम तो सारी ज़िंदगी ले लें आप, लेकिन नहीं, काम हो रहा है और काम करना है। शहर के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो हैं तामीर हो रही हैं और आपको मैं बताता चलूँ कि देखें PIA भी जो है वो बेहतर अंदाज़ में काम कर रहा है। मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहली बात है अकाउंटेबिलिटी।
निजी शोबे की तरफ तो नहीं जा रहा?
अकाउंटेबिलिटी,
निजी शोबे की तरफ तो नहीं जा रहा?
देखिए मैं कह रहा हूँ अकाउंटेबिलिटी, जब तक अकाउंटेबिलिटी नहीं आएगी इसमें मुस्तहकम नहीं होंगे। मिनिस्टरों को ऐसी से बाहर निकलना होगा, जो जो उनके डिपार्टमेंट हैं उन पर जाना होगा, छापा मारना होगा, उनकी कारकर्दगी रिपोर्ट चेक करनी होगी, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
ये अभी क्यों ख्याल आ रहा है? अभी क्यों ख्याल आ रहा है? 18 साल से आप देखो, आपका मेयर आ गया, MP आपके, MNA आपका, सिंध आपका, सब चीज़ें आपकी, हर चीज़ के अंदर वो है, इसके बावजूद
मैं समझता हूँ,
माशाअल्लाह सदर पाकिस्तान, माशाअल्लाह सदर पाकिस्तान इस वक्त।
भी है सदर पाकिस्तान माशाअल्लाह आपके, और सारी चीज़ें आपके होने के बावजूद भी ये सारी चीज़ें रिजल्ट क्यों नहीं है?
देखिए जी, मैं
सिंध में रिजल्ट क्यों नहीं है? दूसरी जगहों पे इतना अच्छा रिजल्ट क्यों जा रहा है?
नहीं, देखिए मैं बताऊँ आपको, बात यह है कि जब उन सूबों में जाएंगे तो आपको वहाँ भी कुछ ऐसा ही नज़र आएगा, ऐसी बात नहीं है क्योंकि हम यहाँ बैठे हुए हैं तो आपको यहाँ ज़्यादा इजी नज़र आता है, दूसरे सूबे में थोड़ा, क्योंकि वहाँ हम होते नहीं हैं तो चीज़ें सोशल मीडिया और दूसरी तरीके से ही आती हैं।
ये हमारा भी जाना होता है, शेख साहब का भी जाना होता है।
मैं बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
जी शेख साहब आपसे अभी सवाल है।
नहीं, मैं भाई से मुत्तफिक नहीं हूँ इस वाली बात से, ये मेरे भाई से मैं मुत्तफिक नहीं हूँ इस वाली बात से।
जी जी
मैं आपसे गुजारिश
अल्हम्दुलिल्लाह उनके पोर्टल के ऊपर हर चीज़ मिलेगी आपको, सिंध Government के पोर्टल पे आपको कोई चीज़ नहीं मिलेगी।
में ये कर रहा हूँ, मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ कि ये मिनिस्टरों को ऐसी से बाहर निकलना होगा, अपने डिपार्टमेंट्स में जाना होगा, चेक करना नहीं होगा।
ये होगा कब होगा, इजलास के अंदर क्या होता है, क्या कहते हैं?
नहीं, आप मेरी बात, मुझे तो कहने तो दें।
जी जी।
बात यह है कि जब वो एसी से बाहर निकलकर वहाँ जाएंगे और वो उसको चेक एंड बैलेंस करेंगे, उनको देखेंगे तो पता चलेगा कि क्या ख़राबी है और क्या सही है।
तो उसका मतलब है कि
यही बात उनको कही जा रही है कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग पे ध्यान न रखें, आप आवाम की गुड गवर्नेंस पर आएँ।
ये तो इतने इतने सीनियर्स, इतने काबिल, इतने एक एक चीज़ में मंझे हुए, अब इनको बताया जा रहा है कि वो तो पहले ही एक्सपर्ट थे, तो क्यों नहीं निकल लेते ये, क्या वजह थी?
आप नहीं देखें, बात ये नहीं, देखें मैं आपसे कल देखें, मैं आपसे कह रहा हूँ, अगर देखें हम आवाम का काम नहीं करेंगे तो आवाम हमें रिजेक्ट कर देगी और आवाम हमें आइंदा फिर वोट नहीं देगी। हम यही सफाइयाँ पेश करते रहेंगे जैसे आज कर रहे हैं। तो बात यह है कि काम करना होगा, काम करना है, अगर नहीं करेंगे तो क्या होगा। शहर में हम काम तो गिनवा रहे हैं, लेकिन ये कहीं कम काम है, इससे ज़्यादा हमें काम करना होगा, 24 आवर्स काम करना होगा। हमें सबसे पहले तालीम, सेहत और सफाई पर काम करना होगा। सफाई का
16.5 अरब रुपए का बजट है।
निज़ाम जो है बेहतर तो हुआ है, लेकिन इस तरह से बेहतर नहीं हुआ, क्योंकि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के जो लोग हैं वो अभी भी कोताही है। कोताही क्या है कि उनके साथ उनकी तनख्वाहों की कटौती ठेकेदार कर रहे हैं। ये Government को देखना होगा, क्योंकि उनको घर घर से कचरा उठाना था, लेकिन जो इलाके में खाकरूब होते हैं और जो कचरा उठाते हैं वो उनसे साथ बात करते हैं। तो मैं समझता हूँ इसको दफन करना होगा, उनको चेक एंड बैलेंस करना होगा, क्योंकि आवाम को जब तक हम फैसिलिटेट नहीं करेंगे तो आवाम मुतमईन नहीं होगी।
ठीक है,
बिजली के नरक भी कम करने होंगे।
किश्वर ज़ोहरा साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर। अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम अस्सलाम।
मैं ये कह रहा था कि आपको मेरी शायद आवाज़ नहीं आ रही थी, सलीम साथियानी बात कर रहा हूँ। मेरे साथ क्या कहते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शेख साहब भी बैठे हुए हैं, हमारी तजज़िया निगार भी बैठे हैं। मैं कह रहा था जिस तरह अभी पिछले दिनों बिलावल भुट्टो साहब ने अपने सारे कैबिनेट मेंबर्स को, MNS को, MPS को, वज़ीर आला को कहा कि भाई मैं आपके कामों से मुतमईन नहीं हूँ और 6 महीने के अंदर अगर आपने ये सारी चीज़ें नहीं की तो मैं जो है ना फिर इसका काउंटर चेक करके फिर जो भी चीज़ें होगी फिर मैं आपके सामने एक्सपोज करूँगा। क्या आपकी MQM ने भी कराची के हवाले से या सिंध के हवाले से जहाँ जहाँ आप लोग अक्सरियत से जीते हैं, तो क्या वाकई आपने भी कुछ इस तरह का इकदाम उठाया है या वेट एंड सी कर रहे हैं या कराची के लिए क्या करने लगे हैं आप?
अच्छा, सबसे पहले तो जो मेहमान गिरामी हैं उनको अभी मैं चुप कीजिए तो मैं बोलूँ।
जी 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 ठीक।
हाँ, मैंने कहा सबसे पहले तो जो आपके मेहमान हैं उनको मैं सलाम करती हूँ और इस बात में मुबारकबाद पेश करती हूँ कि बिलावल ने बहुत अच्छी बात की है कि अपनी गलती, अपने लोगों की गलतियों को जज किया, पहचाना और रोका।
जी वालेकुम सलाम।
अच्छा, उनका गिला सही है क्योंकि इख्तियारात उनके हाथ में बहुत हैं, उनके लोगों के हाथों में बहुत इख्तियारात हैं, उसके बावजूद ये सूरत है। अच्छा, शहर उनका भी है और हमारा भी है, हम भी उन तकालीफ को देख रहे हैं, अवाम की मसाइल को देख रहे हैं, लेकिन हमारे पास इख्तियारात नहीं है उसमें। सिर्फ ये प्रॉब्लम सामने आ रही है। वरना देखिए MQM में मुस्तफ़ा कमाल का भी आपने मेयर का दौर देखा होगा, आपने हमारा सफाई का हफ्ता भी देखा होगा, बल्दिया में फारूक सत्तार ने जो काम किया वो भी देखा होगा। तो सवाल ये है कि वो लोग जो सही काम करते थे अब कैसे वो इस काम से मुतमईन नहीं, इसलिए कि उन्हें करने का इख्तियार नहीं दिया गया है। अगर आप पिछला थोड़ा सा माजी उठा के देख लीजिए कि मुस्तफ़ा कमाल साहब का जब मेयर का दौर खत्म हुआ उसके बाद 7.5 साल तक इलेक्शन नहीं हुआ। जो ओवर पॉपुलेटेड शहर हो वहां पे बल्दिया ही ना हो तो वो शहर के 7.5 साल में जो हश्र हुआ और उसके बाद जो लोग आए, फिर जो मेयर आया वो जेल में था।
तो हकीकत ये है। और फिर जो दूसरे लोग भी इसको संभाल नहीं पाए, तो बिलावल का गिला अपने लोगों से बिल्कुल सही है, लेकिन हमसे गिला यूं नहीं कि हम खुद मजबूर हैं, इंतहाई मजबूरियों का शिकार हैं।
नहीं आपको भी तो टाइम मिला कर,
लेकिन इसका सफर
आपको भी सारा टाइम मिला, आप तो सारी हुकूमत के साथ मुंसलिक रहे और सबके साथ आप वो करते रहे।
नहीं, तो मैंने आपको बता दिया, जब जब वक्त मिला तो काम किया।
नहीं, मैं पूछना चाहता हूँ 19, 20, 21, 22, 23, 24 इसके अंदर कौन सा ऐसा काम हो गया? मुस्तफ़ा कमाल जिस वक्त थे उस वक्त बानी भी आपके साथ थे, उस वक्त भी काम किया। अगर आप देख रहे तो उस वक्त सिचुएशन ठीक थी। जब जिस वक्त फारूक सत्तार साहब थे उस वक्त बानी आपके साथ थे। इनको हटाने के बाद जो है उसके बाद किस तरह आपने काम किया? कोई ऐसा काम मुझे बता दें जिसको मैं समझूं कि वाकई बहुत अच्छा काम हुआ।
भाई वो तो आप भी देख रहे हैं जो काम हुआ था, और मैं तो खुद इस बात का एतराफ कर रही हूँ कि हमारे हाथ पीछे बंधे रहे हैं।
नहीं तो अच्छा, अभी अब जी सलीम साथियानी बात कर रहा था, मैं कह रहा था अगर आपके हाथ बंधे हुए हैं।
अच्छा, ये मैं कौन सा हम बोल रहे हैं? नहीं नहीं, आप तो नहीं नहीं नहीं, आपकी तो मैं बात सुन रही हूँ, मगर ये कोई और साहब बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, किसी कोई और नहीं बात कर रहा, मेरा ख्याल शायद आपको कहीं और से आवाज़ आ रही होगी।
तो
मैं ये कह रहा हूँ कि आपके हाथ बंधे हुए, आप हमेशा MNA MPS आपके आते हैं, सब चीज़ें होती है, तो ये हाथ कब खुलेंगे, ये काम कराची का कब होगा, ज़रा हम भी देख ले।
हाँ, एक आवाज।
बिलावल साहब ने जिस तरह एक मैंने आपसे बात की कि उन्होंने एक टाइम पीरियड दिया कि 6 महीने के बाद मैं सारी चीज़ें देखूंगा, तो आपके हाथ कब खुल जाएंगे और आप कराची के लिए कब तक काम करेंगे, ताकि हमें भी हमारा जहन बन जाए कि आप कराची के लिए शायद MQM भी बड़ा खुल के काम करेंगे।
देखिए, हम पर अवाम के मसाइल का बहुत बड़ा बोझ है। हमारे पास ना मुलाजमतें मिल रही हैं बच्चों को, लड़कों को, ना दाखिले मिल रहे हैं, वो परेशानियां अलग, और शहर का जो हश्र हुआ है, यानी जिसकी ना कोई गली बची है ना सड़क बची है, कुछ भी नहीं है, इतना बर्बाद है, तो उसे हम बगैर फंड के, बगैर चीजों के कैसे सही करेंगे?
तो क्या आप इसकी कोई हिकमत अमली तय की है आपने कि क्या करना चाहिए? बस मतलब बातों से या फिर क्या कहते हैं बर्दाश्त से या फिर इंतज़ार से ही वक्त गुजारा जाएगा या?
नहीं, हम तो बातें भी कर रहे नहीं, हम तो बातें नहीं कर रहे, हम तो हाथ फैलाए खड़े हैं कि अख्तियारात दीजिए हमें।
देखिए, मैं इस पर कोई बात करना चाहता हूँ, अगर आप इजाज़त दें।
जी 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 ज़फ़र साहब।
देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप भी जो है PDM की हुकूमत थी, उसमें भी आप दोनों बड़ी पार्टियां मौजूद थीं। उससे पहले जो PTI की हुकूमत थी उसके अंदर भी आप उनके शरीक कार थे। इस वक्त भी जो है वो आप जो है वो हुकूमत के अंदर मौजूद हैं। उसके बावजूद आप ये कहकर अपनी जान नहीं छुड़ा सकती कि हमारे हाथ बंधे हुए हैं। कौन खोलेगा, किसने बांधे हुए हैं, कब खुलेंगे, कब इस शहर के मसाइल हल होंगे। नौजवान इस शहर से, इस मुल्क के के मुस्तकबिल से मायूस हो रहा है, यहाँ से सारे बाहर जा रहे हैं। अभी आप देखें ये साल का जो ये चंद महीने जो गुजरे हैं, इसके अंदर 55-60 नौजवान जो है वो इस शहर के जो है स्ट्रीट क्राइम की नज़र हो गए और गोल्ड मेडलिस्ट तक उसके अंदर मौजूद हैं, पढ़े लिखे नौजवान मौजूद हैं।
जी जी
मैं देख रहा था कि अब जो है वो बाज़ जो है वो अहले खाना जो नौजवान बाहर हैं वो ये कहते हैं कि यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, वहीं रहो।
जी जी
तो अब ये मसले
देखिए, बहुत अच्छा है कि आप खुद कबूल कर रहे हैं इस बात को कि इस शहर की क्या हालत है, किस तरह से लोग मारे जा रहे हैं।
जी जी।
आप बताइए, क्या पुलिस हमारे हाथ में है? इंतजामिया हमारे हाथ में है?
कहाँ चली गई हैं?
हमारे तो नौजवान मारे जा रहे हैं। आप पिछले हफ्ता उठा के देख लीजिए कि पढ़े लिखे बच्चे, और ये मारने वाले कौन है, जानते भी हैं कि कहाँ से आते हैं, कौन है, किसकी सपोर्ट है उनको।
तो आपका गिला किससे है? पीपल्स पार्टी से गिला है आपका, किससे?
हमारी वो ताकत नहीं है कि
क्या आप क्या सपोर्टिंग कौन नहीं कर रहा?
हमारे पास, मैं इख्तियारात से मुराद ये है कि देखिए, जब जो लोग ये कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि सब नए, सब जाने पहचाने, उनकी सरपरस्ती कहाँ से हो रही है, कैसे हो रही है, वो कैसे बच के जाते हैं, कैसे मार के चले जाते हैं।
जी राणा साहब। अच्छा, ये ताजिर बरादरी से भी मेरे ताल्लुक़ रखते हैं शेख साहब, ये कुछ कह रहे हैं कि हमें भी कोई MQM के हवाले से कोई बात करनी थी। जी
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं मेरी बहन जो बाजी बात करेंगे किशोर बाजी, वो अपनी जगह पर सही है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि ये कराची जो है 3.5 करोड़ से ज़्यादा की आबादी का शहर है।
जी जरूर जी,
आपको यहाँ एक ज़माने से आप मुंतकिल होकर आए हैं।
शुक्र है कि आप ये कह रहे हैं, वरना सुनिए, इसे तो 1 करोड़ 40 लाख कह दिया गया है।
जी जी मैडम, वो तो अपनी जगह पर जी
मैं आपको सलाम कर रही हूँ कि आप सही कह रहे हैं कि 3.5 करोड़ की आबादी है।
जी जी। अच्छा, अब मसला मेरा ये कहने का कि 3.5 करोड़ की जो आवाम है ना इस वक्त कराची की, वो बेहद परेशान है, लेकिन बाजी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का कोई किरदार नज़र नहीं आ रहा। बिलखुसूस इस वक्त जो है के इलेक्ट्रिक का जो हालात और जो वाक़यात आपके सामने मौजूद है कि कराची के कौन से होम ग्राउंड पे आप खड़े होकर आपने कोई एहतजाज किया, क्या आपने कौम के लिए कोई आवाज़ लगाई?
हमारे यहाँ के रोज एहतजाज हो रहे हैं, आप कैसी बात कर रहे हैं?
सर बाजी सुने, मुझे बोलने दो, फिर बाजी आप बोलिएगा।
रोजाना एहतजाज हो रहे हैं, रोजाना हमारे धरने हो रहे हैं इस सिलसिले में।
बाजी मेरे सुन ले, वो एहतजाज हो रहा है ना, मुझे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का नजर नहीं आया, मुझे बाजी बोलने दीजिए, फिर उसके बाद आप बिल्कुल बोलिएगा। मैं ये कह रहा हूं कि इस वक्त जो के इलेक्ट्रिक का बहरान है, इसे कैसे ख़त्म किया जा सकता है? इस वक्त आप हुकूमत में हैं, आपका तो काम है कि कराची शहर में खड़े हो जाना और इस काम को हल कराना। नंबर 2, गैस की बंदिश।
10 बजे के बाद।
मेरी बहन, गैस की बंदिश 3.5 करोड़ आवाम कराची की भुगत रही है। मुझे बताइए वो कहाँ जाए? जो आदमी बिजली का बिल भर रहा है, गैस का बिल भर रहा है, उसी को नहीं मिल रही है। और जहां सिलसिला चल रहा है कुंडों का, जहां सिलसिला डायरेक्ट पाइपलाइनें लगी हुई है, उनके मामलात अच्छे हो रहे हैं, लेकिन ये कराची की आवाम को जानबूझ के जो है ना इसे बर्बाद किया जा रहा है। ये कौन सी पॉलिसी है, कौन सी हिकमत अमली है, ये समझ नहीं पा रहे। आप भी इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं, तो हमारा गिला आपसे बनता है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जो है वो इस वक्त कराची का दर्द लेके कहाँ खड़ी हुई है।
जी।
देखिए, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कहीं नहीं गई। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट आवाज उठा रही है, फाइट भी कर रही है और हुकूमत में आने के बावजूद वो यही गिला कर रही है कि हमें इख्तियारात नहीं है हमारे हाथ में।
बाजी गीला से नहीं होगा ना,
गिला।
अच्छा ये बताइए कि सुनिए, केई हो या सुई गैस हो, आप क्या समझते हैं कि हम नहीं खड़े हुए उसके लिए, हम नहीं फाइट कर रहे हैं?
आपको होम ग्राउंड पे आना पड़ेगा।
नहीं, किस तरह नज़र तो बहुत कम आ रहा है इस प्लेटफॉर्म से कहीं भी। जिस तरह आप जमात इस्लामी को देखते थे कि वो बिल्कुल खुल के हर चीज़ के हवाले से आवाम के साथ साथ होते थे,
अभी 4 रोज पहले एक एहतजाज हुआ है, बाजी को बता दूं, 4 रोज पहले एक एहतजाज हुआ है
अच्छा ये बताइए, अगर कर लिया तो जमात इस्लामी ने केई के पैसे क्यों नहीं कम करा लिए? जमात इस्लामी ने गैस को रेगुलर क्यों नहीं किया है? क्योंकि देखिए, जमात इस्लामी जिस तरह की रैलियां और वो लेके निकलती है, उससे मसाइल हल नहीं होते हैं।
तो मसाइल किस तरह हल होंगे? अब चले ये वाले सवाल की तरफ आ जाते हैं।
देखिए ना, अभी तो मसला ये हो रहा है कि जो हिज़्ब इक़्तिदार की पार्टियां हैं,
अच्छा, हाथ कब खुलेंगे और मसाइल कैसे हल होंगे, ये आखिरी सवाल आपसे मैं कर लेता हूँ जी।
देखिए, मसाइल हल होने का तरीका यह है कि हमारी आपस की जंगें और हमारी आपस की चपकलश खत्म होनी चाहिए। इस वक्त हम रो रहे हैं फेडरल उसके ऊपर के तमाम लोग बैठे हैं, निगोशिएशन करें, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। जो हाकिम है, हम जरूर कहलाएंगे कि हम हुकूमत में हैं, लेकिन कोई सुनवाई हमारी नहीं है। अगर हमारी सुनवाई होती तो कम से कम कराची में इतनी कत्ल गारत गरी तो ना होती ना। कत्ल गारत गरी तो हमारी हो रही है।
तो बहन मेरी, इसी तरह अवाम जिस तरह सब्र कर रही है, अवाम जिस तरह इंतज़ार कर रही है, तो इसका मतलब ये है कि आप भी इसी तरह इंतज़ार करते रहेंगे।
देखिए, सब्र खत्म हो गया, अवाम का सब्र खत्म हो गया है। अब वो देखिए डाकुओं को मारने के लिए भी निकल पड़े हैं, निकल आए हैं।
तो आप लोग क्या करेंगे इस हवाले से? अवाम के साथ खड़े रहेंगे, अवाम के साथ अभी देखेंगे कि अवाम खुद ही निकल रही है या आप उनके साथ ज्वाइन करेंगे?
नहीं, हम अवाम के साथ खड़े हैं, लेकिन हम मार काट के हवाले से जरूर चाहते हैं कि ऐसा ना हो, ये मसाइल गुफ्त शनीद से तय होंगे, ये पॉलिसी से तय होंगे।
ठीक है,
लेकिन देखिए, मैं आपको बिल्कुल एक बात बताऊं कि पाकिस्तान जो है वो है वो have not में तकसीम हो गया है।
ठीक है,
हैव जो है उसको कोई होश नहीं है कि गैस नहीं आ रहा, तो नहीं आ रही। हम मिडिल क्लास से हैं, लोअर मिडिल क्लास से हम लोग उसी की नुमाइंदगी करते हैं।
ठीक है,
तो
उनके लिए निकलना।
आप हमारे साथ,
हमारे साथ उस हैव का भी रवैया वही। आप ये बताइए कि हमारे कितने सारे MNA आए, एक मिनिस्ट्री दी गई है। हमारे कितने सारे MNA आए, क्या कायमा कमेटी हमें दी गई?
ठीक है
देने के लिए तो हाथ ही नहीं खुलता हमें, लेकिन फिर भी हम, मगर देखिए ये देने वालों का कसूर है।
जी, आपसे
हम अवाम के साथ खड़े हैं, हम अवाम के मसाइल को समझ रहे हैं, उनके साथ खड़े हैं, उन्हें ठीक भी करना चाहते हैं, लेकिन बागें किसी और के हाथ में है।
ठीक है, ठीक है, आपसे आप ठीक है, आप अभी आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर रहिए। शेख साहब आपसे सवाल कर रहा हूँ, वक्त मेरे पास बहुत कम है। आप एहतसाब के हवाले, मैं अगर ताजिर के हवाले से NTN का जो मसला है, जो आप लोग क्या कहते हैं कि इस सब नेट के अंदर आए कि सारे टैक्स पेड हो, तो कोई एक स्कीम आई है, कोई दोस्त स्कीम आई है ताजरों की, तो क्या स्कीम है, उसमें क्या चीज़ आ रही है, क्या हो रहा है?
ताजिर दोस्त स्कीम, जी जी जी। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, टैक्स तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा Pakistan देता है और चारों सूबों में सबसे ज़्यादा टैक्स मैंने भी आपको बताया था कि 70 से 72% रेवेन्यू ये वफाक को अदा करता है, 90-95% रेवेन्यू सिंध Government को अदा करता है और इसके अलावा भी तमाम टैक्सेस अदा करता है। <clears throat> जब बच्चा दुनिया में आता है ना जनाब, तो उसके लिए जो जच्चा के लिए मेडिसिन इस्तेमाल होती है ना, उस पर भी टैक्स दिया जाता है। जब दुनिया से बंदा रुखसत होता है और अपने क़याम का आखिरी तरफ में जा रहा होता है, तब भी उसके कफन का जब कपड़ा खरीदा जाता है उस पर भी टैक्स दिया जाता है। एक गड्ढा खोदने वाला जो मजदूर है जिसकी तनख्वाह 1000 रुपये दिहाड़ी पर है सर, वो भी अपने बच्चे के लिए दूध का पैकेट खरीदने जा रहा है तो वो भी टैक्स देता है। तो बात ये ना करे टैक्स तो हर तरह का देते हैं, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हमें मिलता कुछ नहीं है और हमारा जो टैक्स का पैसा कलेक्शन होता है वो जाता कहाँ है, वो लगता कौन से सूबे में। मुझे कोई एक शहर बता दीजिए Pakistan के अंदर कि जिसमें 24 घंटे ये लाइट देते हो। कोई एक शहर बता दीजिए पूरे Pakistan में हुकूमत की जो अराकीन जो बैठे हुए हुकूमत के अंदर, कोई एक शहर बता दीजिए जहाँ पीने का साफ पानी देते हो। कोई एक शहर Pakistan में ये बता दें कि जहाँ पे इन्होंने ट्रांसपोर्ट अच्छी की हुई हो। कोई एक शहर बता दें ये जहाँ पे इन्होंने सेहत का निज़ाम दिया हुआ। कोई एक शहर ये बता दें कि इन्होंने Education का। सर 70 साल से हर आने वाली सियासी जमात जो है ना वो एक दूसरे में डाल रही होती है पीछे। हमारी बदकिस्मती है, आने से पहले तो हम बड़े बड़े दावे और वादे करते हैं। वो मेरे भाई लंगर में बैठे हुए थे, वो हमसे कह रहे थे कि जिस दिन मुझे लोगों का दर्द सता रहा है, मैं Pakistan आ रहा हूं अपनी कौम के लिए। तो सर आप आए, आपने क्या किया? करें ना अपनी जायदादें बेचें, 30 से 40% अपनी जायदादें बेच के अपने इस मुल्क का कर्जा उतारे ना। मैं तो तमाम सियासी जमातों से कहता हूं, तमाम बड़े Business कम्युनिटी के लोगों से कहता हूं कि खुदारा खुदारा इस मुल्क का कर्जा उतारे, जो कोई कर्जा हमने नहीं लिया, इस कौम ने नहीं लिया, इस कौम के नाम से लिया गया है, लेकिन इस्तेमाल कहीं और होता है, ठीक है ना। तो आपको ये भी पता है कि दुबई कौन बढ़ा रहा है, लंदन कौन चला रहा है, इंग्लैंड कौन चला रहा है, आयरलैंड कौन चला रहा है, ये सारी चीजें यहां से उठ के जा रही हैं। यहाँ कोई लगा, आप बात कर रहे हैं कि 10 अरब डॉलर वहां से आ रहे हैं, 10 अरब UAE लेकर ला के दिखाओ ना कौन आ रहा है। सर चाइना को तो भी आपने 2 अरब देने हैं, आप वहां गए पैर पकड़ने के लिए भी आप, और जबकि आप मीडिया में खड़े होकर कह रहे हैं मैं भीख मांगने नहीं आया हूं, मैं Business कम्युनिटी से मुलाकात के लिए आया हूं। और भाई कैसे देगा कोई तुम्हारे को, तुम्हारी कोई पॉलिसी है? अब हमें तो कौम को उलझा के रख दिया, फॉर्म 45 7 45 45 7 49। अरे भाई इससे हमारे को हमारा पेट नहीं भरेगा।
शेख साहब मैं उसी तरफ आ रहा हूँ जो आपके टैक्स वाली स्कीम जो है, हाँ वो क्या है?
सर टैक्स में ये 1200 रुपए का जो इन्होंने एक लिबादा ओढ़ा ना सर, हम ये समझे कि ताजिर स्कीम दोस्त बहुत अच्छी आई है और हमने बोला 7-8 लाख जो ताजिर है कराची से लेकर पूरे Pakistan तक, खैबर तक, हम उन्हें छोटे ताजिरों को इसमें करा देंगे। क्योंकि 2018 में और 17 में हमारी जब इजलास होता है चेयरमैन FBR में इस्लामाबाद में, तो उस वक्त जो है हमारी बात तय हुई थी उनसे कि हमने कहा भाई 4 स्लैब बना दें, वो जो एक विंडो एक वन पेज का पेज बना दे और FBR जो है ना अपना अकाउंट नंबर उसमें डाल दिया है बैंक, तो छोटा ताजिर उसमें डायरेक्ट जमा करा दिया।
ये राना साहब सुनिएगा ये वाली स्कीम।
हमने 4 पॉलिसी दी थी उनको, 4 स्लिप्स, 1000 रुपए, 2500 रुपए, 3500 रुपए और 5000 रुपए। हम छोटे ताजिर, जो ताजिर टैक्स नेट में नहीं आता, हम उसको भी डलवाना चाहते हैं। हम कहते हैं जिस कैटेगरीज में जो हमारा दुकानदार आएगा, हमें पता है कि इसकी दुकान कैसी है, इसका काम कैसा है, उसको चारों को बना के ही दे दिया जाए। लेकिन हर दफा यही होता है। अभी आपने देखा पिछले दिनों में इन्होंने कमेटी बनाई, FBR ने फाइनेंस से निकाला कि जी बिजली के बिलों में हमसे तय किया 100 रुपए से लेकर 300 रुपए तक, और जब उन्होंने बना के भेजी तो सर वो सबसे छोटी जो थी 3000 रुपए थे एक आम नॉर्मल यानी कि बिजली दुकानदार के लिए, और 6000 रुपए तक। मुझे बताइए क्या साल के 72,000 रुपए टैक्स लोगे आप एक दुकानदार से, छोटे से दुकानदार से? कहां से देगा वो?
नहीं तो वो 1200 वाली अभी,
अपने बच्चों का पेट कहां से पालेगा वो? अपना रेंट कहां से देगा? इसको हमने वापस करवाया जनाब, हमने एहतजाज किया, उन्होंने कहा जी फाइनेंस से मिस्टेक हो गई। ये हर दफा इनकी यही मिस्टेक है। अभी जो इन्होंने पॉलिसी बनाई 1200 के नाम से ये लॉलीपॉप दे रहे हैं, इसके पीछे हजूम का सिलसिला दे दिया।
जी जी,
मुझे बताइए जो आदमी नेशनल टैक्स में ऑलरेडी NTN में मौजूद है उसे इसकी क्या जरूरत है? मुझे बताइए जो शख्स सेल टैक्स अदा कर रहा है वो कहते हैं वो भी इसमें आएगा। हमने उनसे पूछा इस्लामाबाद वालों से, भाई ये बताइए ये पॉलिसी का मैकेनिज्म है क्या? वो कहते हैं हमें भी नहीं समझ में आया। तो जब आपकी समझ नहीं आ रहा तो आपने निकाला क्यों उसको? तो हम तो हुकूमत वक्त से ये कहेंगे कि देखें ये सब रिश्वत के दरवाजे खुलते हैं ना।
नहीं तो ये 1200 लेने के बाद तो सहूलत हो जाएगी ना, सब आ जाएंगे।
हम तो ये कहते हैं कि अगर आपको टैक्स लेना है, पाकिस्तान की Business कम्युनिटी, ताजिर बिरादरी कराची से लेके हम आपको हर जगह से टैक्स दिलवाएंगे। मैं मरकजी तंजीम ताजिरान पाकिस्तान का भी सीनियर वाइस चेयरमैन हूँ। मैं आपके चैनल के प्रोग्राम से तवज्जो कहना चाहता हूँ कि पीपल्स पार्टी के भी अरकान बैठे हुए कि चारों सूबों से अगर ये पॉलिसी ले आए, सिंगल पॉलिसी वन डिजिट पे, कि 1000 रुपये, 2500 रुपये, 3500 और 5000, ये तो 1200 की बात कर रहे हैं ना सर, मैं 5000 तक डलवाने की बात कर रहा हूँ। वैसे हमारा ताजिर जो टैक्स दे रहा है वो तो दे ही रहा है।
क्यों नहीं कर, क्यों नहीं कर?
हम तो चाहते हैं कि हमारा छोटा फाइलर जो है पाकिस्तान में बदकिस्मती है कि 70 साल से
नहीं तो आप 1200 रुपये वाली क्यों नहीं कर रहे? अगर कर लेंगे तो क्या इससे कोई नहीं?
तो क्या होगा, वो तो बेवकूफ बना रहे हैं ना।
हाँ, फिर क्या होगा आगे, क्या होगा?
उसके अंदर वो कह रहे हैं आपका स्क्वायर फीट है, हजूम है। मुझे बताइए मैं NTN अदा कर रहा हूं, मैं सेल टैक्स अदा कर रहा हूं, मुझे जरूरत क्या है इस 1200 की पॉलिसी की? ये एडवांस टैक्स है, कोई पॉलिसी नहीं पता इनको, कोई मैकेनिज्म नहीं है।
मतलब चलो पॉलिसी के हवाले से,
देखिए हम इसको कंडम कर रहे हैं, इसीलिए हम चैनल्स पे आके इसीलिए कंडम कर रहे हैं। पहले इसकी तारीफ करते हैं शुरू में कि जब तक इसका स्लैब नहीं आए थे,
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं, आपकी बात मुझे जो समझ में आ रही है अभी तक क्लियर नहीं है ये सारी कि 1200 के बाद क्या होगा इसके बाद।
ऐसे ही है, वो क्लियर हो गया हमें नहीं, सब कुछ आ गया, सब आ गया, अब आया ना तभी तो अभी हमारी चीखें निकल रही कि हमारा ताजिर मर जाएगा।
अच्छा अच्छा अच्छा,
हम सिर्फ ये कहते हैं कि आप एक नई पॉलिसी इसको या तो चेंज कर दें, ताजिर दोस्त स्कीम दोबारा इसी को बनाए, लेकिन सिर्फ इसमें 4 स्लेब डालें। अगर वाकई सीरियस है ना हुकूमत, पैसों की जरूरत है और पैसे लेना चाहती है, हम छोटे ताजिर से दिलाने के लिए तैयार है जी।
चलो ठीक है, इस तरह की एक मीटिंग हो तो आप लोग सारे के सारे इसके बारे में।
1000 से लेके 2500, 3500, 5000, ये 4 स्लेब बनाते हैं।
राना साहब आपकी तरफ आता हूँ। ठीक है राना साहब आपकी तरफ आता हूँ कि गैर कानूनी अगर मैं देखता हूँ कि बहुत सारी बिल्डिंगों के हवाले से ओरंगी टाउन की आप नुमाइंदगी करते हैं, तो क्या आप उधर देख रहे हैं, कोई ऐसी चीज़ें आ रही हैं क्या?
देखिए जी, गैर कानूनी बात यह है कि एक तो मैं सबसे बड़ी बात तो मैं माज़रत के साथ कहूँगा, जो सहाफ़ी हज़रात हैं ये मुल्क का चौथा सतून है, लेकिन बदकिस्मती से कि आजकल का जो सहाफ़ी है उसे ये पता नहीं होता कि मैं ख़बर जो छाप रहा हूँ वो ख़बर है क्या है।
जी।
वो अपनी मतलब ख़बर को खुद ही गलत और सही खुद ही छापते, खुद ही उसको करते हैं। हकाइक को तस्लीम किया जाए, हकाइक को देखा जाए, हकाइक छापे जाएँ। तो हमने तो हमेशा औरंगी टाउन हो या SBCA हो, जो भी हो, मैं अपनी ज़ाती बात करता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि बिल्कुल अनलीगल काम नहीं होने चाहिए। जहाँ जहाँ भी अनलीगल काम है उनको ख़त्म होना चाहिए। औरंगी टाउन में बिल्कुल बहुत ख़बरों की नज़र रहा है और है, तो मैं ये समझता हूँ कि औरंगी टाउन के अंदर जो भी अफसरान आते हैं वो उसका अनलीगल काम करते हैं, लेकिन उसका रिकॉर्ड नहीं रखते। तो मैं मेयर साहब से भी मुतालबा करता हूँ कि बिल्कुल उसके रिकॉर्ड को दुरुस्त किया जाए औरंगी टाउन के, और अफसरान मेरिट पर लगाए जाएं और वहीं के मकामी प्रोजेक्ट के ऑफिसर होने चाहिए, क्योंकि औरंगी टाउन में प्रोजेक्ट के ऑफिसर नहीं हैं, ये बाहर से आए हुए लोग हैं, इनको मकामी लोगों का पता नहीं है। तीसरी बात, ये किसी भी कानून के तरीक़ेकार से काम नहीं करते, ये काबिल मजम्मत और काबिल अफसोस बात है। फिर गैर जो एक प्राइवेट आदमी होता है उसको भी वो फोकल पर्सन वगैरह लगा देते हैं, ये गैर कानूनी है, ये इसकी मजम्मत करते हैं, ये नहीं होना चाहिए। और बात यह है कि अनलीगल काम जो हैं शहर में बहुत हैं जो कि नहीं होने चाहिए। बिल्डिंग मैं समझता हूँ एक मैकेनिज़्म है, बिल्डर माफिया शहर में छाया हुआ है, ये बड़ा अफसोसनाक अमल है।
लेकिन अभी तो काम आप क्या समझते हैं, काम तो सारे स्टॉप हैं काम तो।
ये वज़ीर बल्दियात को चाहिए, वज़ीर
देखिए, पूरे कराची में हर
जी जी
बल्दियात को चाहिए।
जगह गैर मुकामी लोग लगाए गए हैं।
जी जी।
देखिए, गैर मकामी की बात ऐसी है कि देखिए आपके ज़माने में भी बाजी ऐसे ही अफसरान थे, सब कोई मकामी थे कोई गैर मकामी थे। आप अपने दौर को देख लें, आज के दौर को देख लें, कुछ नहीं बदला, वही सब कुछ है। तो बात यह है कि पानी का मसला आपके ज़माने में भी था, टैंकर माफिया आपके ज़माने में भी था, आज भी मौजूद है। ये बड़ा अफसोसनाक अमल है, ये नहीं होना चाहिए। आपको भी देखें, आप खामोश बैठे हैं, शहर ने आपको वोट दिया है, आप बातें तो करती हैं, और आप मुस्तफ़ा कमाल साहब बातें तो बड़ी अच्छी करते हैं और बड़ी मतलब ऐसी गुफ्तगू करते हैं जो बड़ी नाजेबा होती हैं। देखिए, गुफ्तगू से मसाइल हल नहीं होते, हमें एक दूसरे को गले लगाना होगा, हमें एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालना बंद करनी होगी, हमें पाकिस्तान का सोचना होगा, शहर का सोचना होगा। और जब तक मेरी बहन हम कीचड़ नहीं
देखिए, मैं कीचड़ नहीं
जी जी जी
उछालेंगे,
उछाल रही,
जी।
मैं आपको नहीं कह रहा बाजी, मैं आपको नहीं कह रहा, मैं सबको कह रहा हूँ, अपने आप को भी कह रहा हूँ मेरी बहन, मैं अपने आप को भी कह रहा हूँ, मैं सबको कह रहा हूँ।
मैं हकीकत बयान कर रही हूँ, हकीकत बयान कर रही हूँ। ये बताइए कि
आज आप ये देखिए कि हम खान साहब को भी बुरा कहते हैं, खान साहब हमें बुरा कहते हैं, हम एक दूसरे की जो है ना पेट फाड़ेंगे, किसी को मारेंगे, हम सिर्फ इसमें वक्त गुजार रहे हैं, दुश्मनों को मौका दे रहे हैं, दुश्मन जो है उसे फ़ायदा उठा रहा है, मुल्क कर्जे की दलदल में फंसा हुआ है। कोई कभी ये सोचता है कि ये मुल्क कर्ज से कैसे निकलेगा? हमारे मुल्क के जो ज़खायर हैं उनको गिरवी रखने से कब रोकेंगे हम?
किसी ने आके नहीं फंसाया इस
हम
जी
मुल्क को, यहीं के रहने वालों ने
अपनी रियासत के जो एयरपोर्ट को गिरवी रख रहे हैं
जी
फंसाया है।
कब रुकेंगे हम? इस पे कोई आवाज़ नहीं उठा रहा। हम IMF की तरफ दौड़ते हैं, IMF से कब हम IMF को कहेंगे अल्लाह हाफिज?
किसी ने नहीं फंसाया, बाहर से किसी ने नहीं फंसाया, ये मुल्क यहाँ के लोगों ने फंसाया है, ना
हम कभी नहीं कह सकते। कौन सा दिन होगा
देखें मैं तो
इंसाफियां करके फंसाया है।
कि जो हम कहेंगे कि हम अपनी जो शहर की जो मादनियात है, अपने पाकिस्तान के ज़राअत है, इसको मुस्तहकम कब करेंगे?
जी जी। तो कौन सी सियासी पार्टी करेगी?
हम ये नहीं सोचते, हम बुरा करते हैं।
जी
मैं तो इसमें सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि हिज़्ब इक़्तिदार की पार्टियां वो ये कह रही हैं कि ये होना चाहिए, ये होना चाहिए और हमारे हाथ बंधे हुए हैं और इख्तियार हमारे पास नहीं है, लेकिन
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
ये वो पार्टियां कह रही हैं जिनको कि
हुकूमत छोड़ने के
जी
तस्लीम नहीं
लिए
एक मिनट जबरदस्त सुन ले फिर इसके बाद।
करते।
जी जी बाजी क्या कह रही हैं आप?
जी
अगर वो जीत के आए तो अवाम उसको वोट देकर ले आए, आपको इस पर क्यों एतराज है? अवाम वोट देकर लेके आए हैं,
नहीं नहीं, हम ये नहीं कह रहे तो जीत क्या है, वो कह रहे मसाइल का हल कौन
हम
नहीं नहीं बाजी, इनका कहने का मकसद ये नहीं,
करेगा।
कोई पॉलिसी
इनका कहने का मकसद ये कि हमें वोट दिया गया है, आपको मैंडेट मिला है, आपको अवाम ने मैंडेट दिया है, आप अवाम के मैंडेट चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह हम कह रहे हैं इस बात को।
लेकिन इख्तियारात किसी और के हाथ में है। अवाम एमक्यूएम को वोट देकर जीत के लाए हैं, लेकिन इख्तियारात किसी और के हाथ में है।
नहीं, हम तो ये कह रहे हैं कि जो हिज़्ब इक़्तिदार की पार्टियां हैं,
बाजी फिर इक़्तिदार छोड़ दे, एक वजारत किसी काम की नहीं है उसको भी छोड़ दे, क्योंकि एक वजारत पे खुश ना हो। आपके पास माशाल्लाह MPA MNA की तादाद बहुत है, फिर एक वजारत पे क्यों खुश है, एक सेनेटरशिप पे क्यों खुश है? उसको लात मार दे, इक़्तिदार से बाहर हो जाए,
बिल्कुल खुश नहीं है, बिल्कुल खुश नहीं है।
इक़्तिदार से बाहर हो जाए बाजी, अवाम को जवाब दे हैं आप।
एक दफा नहीं 10 दफा इख्तिदार से बाहर आए। पहले ये कहा जाता था एमक्यूएम तो बात बात पर निकल जाती है, एमक्यूएम ने बहुत दफा छोड़ा भी है।
वो तो शौक है आपका, फिर इक़्तिदार को चूमना, इक़्तिदार को लात मारना, ये अवाम को बेवकूफ़ ना बनाए बाजी, इक़्तिदार से बाहर हो जाए।
देखें मैं ये कहना चाहता हूं कि आम आदमी इस वक्त इतना मायूस है अपने आप से, अपने बच्चों के मुस्तकबिल से, इस मुल्क के मुस्तकबिल से, और जो बरसर इक़्तिदार जो और हिज़्ब इक़्तिदार जो है वो आपस में लड़ने में और आपस में एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाने में और आपस में एक दूसरे के ऊपर मलबा डालने के ऊपर ही लगे हुए हैं, लेकिन कोई पॉलिसी नहीं है।
अच्छा, आखिरी सवाल आप लोगों से करते हुए मैं प्रोग्राम वाइंड अप की तरफ जा रहा हूँ।
अब तक इतने आपने सवालात किए,
सिर्फ एक या दो जुमलों में बाजी कोई मसाइल का हल नज़र आता है या कोई एक दो जुमले जो हमें ये सेटिस्फाई कर सके, या मुझे क्या मेरी पूरी आवाम को, मेरे पूरे पाकिस्तान को, मेरे पूरे कराची को, कि शायद कुछ अच्छा हो जाए।
देखिए, अगर हम ऐवानों में आए हैं तो अवाम हमें वोट देकर लाए हैं, लेकिन जहां इख्तियारात अवाम के हाथ में नहीं है, अवाम एक और तबका है, उसके हाथ में इख्तियारात हैं।
जी।
हमने नहीं कहा कि एक वजारत ना दे हमें, आप 6 वजारतें दें, लेकिन फैसले जहां से हो रहे हैं वहां से इंसाफ
किसके हाथ में है जो नहीं दे रहा?
अच्छा, मुझे आपका एक जुमला सुनना है कि क्या बेहतरी की सूरत होगी, किस तरह हो सकता है, एक जुमले के अंदर जवाब दीजिएगा प्लीज़।
नहीं हो रहा है।
वक्त मेरा बिल्कुल ख़त्म, प्रोग्राम का ख़त्म होने वाला है।
जी, आपका एक जुमला सुनना चाहूँगा।
आपने मुझसे सवाल किया?
जी जी, आप ही से सवाल कर रहा हूँ
मैं आपको बता रही हूँ, देखिए MQM की तो तारीख रही है कि हुकूमतों में रहे और हुकूमत से निकले भी एहतजाजन।
मैं। तारीफ की तरफ नहीं जाना चाह रहा, मैं आपका एक जुमला सुनना चाह रहा हूँ कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल के हवाले से क्या ऐसा पॉजिटिव जुमला हो जो हमें मुतमईन कर सके, ये बल्कि पूरी आवाम को मुझे।
देखिए हमारे दर्द इतने ज्यादा हैं, हमारे साथियों ने जो गुफ्तगू की तो ये भूल गए, उन्होंने कहा तमाम शहरों का बुरा हाल है, इस्लामाबाद का बुरा हाल नहीं है, हाल कराची का बुरा है।
बहन मेरी वक्त मेरे पास बिल्कुल ख़त्म हो गया। ठीक है, आपका जवाब आ गया, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, आपने हमें ज्वाइन किया, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपने MQM के मौक़िफ़ को बयान किया, बहुत शुक्रिया। शेख साहब, कोई ऐसा जुमला, कोई ऐसी बात जो लगे कि मेरा मुल्क शायद इस वक्त जो है जिस क्राइसिस से गुजर रहा है, वो आपके एक जुमले से कुछ बेहतरी की सूरत नज़र आए हमें भी एक बेहतरी की।
देखिए, जब तक सियासी बहरान ख़त्म नहीं होगा तब तक ये मामला बेहतर की तरफ नहीं जा सकते। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को हिदायत दे और ये पाकिस्तान की 28 करोड़ आवाम के लिए कुछ सोचें और ये कुछ मामलात करें। बस ये रब करीम से दुआ है। बिलखुसूस कराची शहर तो इस वक्त चारों सूबों के अंदर सबसे ज़्यादा मुतासिर है।
जी ज़फ़र साहब,
मैं तो सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जिन लोगों से टैक्स लिया जा रहा है, जिन लोगों से ड्यूटी ली जा रही है, जिन लोगों से जो है वो आप जिनको निचोड़ रहे हैं, ये टैक्स और ये वसाइल उनके ऊपर इस्तेमाल करें। ये अशराफिया जो है वो अपने मामलात, यानी अब बार बार ये बात तो आ रही है कि
ठीक है, आपसे एक जुमला सुनना चाहूँगा साहब।
जी, मैं तो ये कहता हूँ कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी महाज़ आराई ख़त्म करें, एक एक कदम पीछे हटें और एक दूसरे से पाकिस्तान के मफाद में गले मिलें। ताजिर भी हैं, उसमें तमाम अफौज है, मुसल्लह फ़ौज है और आपका जजिस हजरात हैं, सब लोग अपने दायरे में रहकर काम करें और पार्लियामेंट को मजबूत करें।
ठीक है ठीक है, आप सबके मौक़िफ़ आ गया, आप सबकी बात आ गई। नाज़रीन, आपने इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम को देखा और आप मेरे सारे साथी, हम सबकी उम्मीद ये है कि उम्मीद का पाकिस्तान खुशहाल पाकिस्तान हो, और हमें उम्मीद अल्लाह की ज़ात से कि ये जो नफ्सा नफ्सी का आलम है, इंशाअल्लाह ताला वक्त आएगा कि इस नफ्सा नफ्सी के आलम भी ख़त्म होंगे। जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि हर कि जो भी है सियासतदान भी अब इस तरफ तवज्जो दे रहे हैं, और अगर इसी तरह के अल्टीमेटम के साथ चलते रहेंगे कि 6 महीने में हम तमाम कार्रवाई देखेंगे और इसी तरह सब के सब एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे, ताजिर हर शोबे के लोग इस तरह के काउंटर चेकिंग की तरफ आ जाएंगे, तो मैं समझता हूँ कि मेरा मुल्क बहुत तेज़ी की तरफ गामज़न होगा और बहुत अच्छा और खुशहाल पाकिस्तान होगा। मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही अल्लाह तो फिर आपसे मुलाकात का शर्फ़ हासिल करेंगे। और जब भी आपका हाथ दुआ के लिए उठे तो इस खाकसार और वतन अज़ीज़ को अपनी दुआ में ज़रूर शामिल कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।